हाल अज हम लोग बात करेंगे ओपन चैनल फुलो के एक और नुमेरिकल की जो के ट्रैपेजर्टल चैनल से रिलेटेड है तो देखने हैं हम लोग कुश्चन क्या है कि फाइंड डिस्चार्ज त्रूए ट्रैपेज़ाडल चैनल फाइंड डिस्चार्ज त्रूए ट्रैपेज़ाडल चैनल और विट्थ 8 मीटर साइट स्लोप वान होर्जेंटल टू 3 वर्टिकल यहां पर एक स्लोप जो होता है उसको हम लोग क्या बोलते है बेड स्लोप जो की बेड यहां का बेड ठीक है और एक होता है साइड स्लोप यह हो गया आपका साइड स्लोप ठीक है जो की रेक्नेंगलर में तो नहीं होता बट ट्रैपेज़ाडल के केस में आपको क्या आता है साइड स को कहने मतलब कि अगर आप सपोज एक यूनिट जा रहा है तो तीन यूनिट यहां तो एक यूनिच तक तीन यूनिटект है तो जो vertical होगा वो कितना होगा 3 meter होगा मतलब यह एक meter है तो यह 3 meter होगा यह अगर 2 meter है तो यह 6 होगा इस तरह का ratio से क्या है ये slope जा रहा है ठीक है तो यह है 1-1 off-derton 2-3 vertical x-cause side slope दिया हुआ ठीक है तर-depth of the flow of water is 2.4 meter the depth of flow है वो कितना दिया है 2.4 meter दिया हुआ value of chase is constant c is equal to 50 यहां पर भी आपको टेंशन नहीं नहीं है डेरेक्ट क्या दे दिया है c is equal to 50 वाल्यू दे दिया है the slope of the bed of the channel given by 1 in 4000 यह आपको क्या दिया है bed slope दिया है bed slope is denoted as i. तो यहां से bed slope भी आपको क्या दिया है given तो हम लोग फिगर से थोड़ा समझते हैं तो यहां पर देखिए यहां पर देखिए यहां पर देखिए एक ट्रेपजोइडल चैनल हम यहां पर आपका वेट दिया हुआ था तो वेट कांसा बॉटम वेट यह हो गया एट मिटर डेफ्ट आपका देदिया था चार्ब 2.4 मिटर इवेन है साइव आपका दिया था वार्न होर्जेंटल टू थ्री वर्टिकल ठीक है अब तो आपको इसका अगर सपोज एरिया निकालना होगा ट्रेपजोइडल का तो वहाँ तो रेक्टेंगल था तो रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है बी इंटू डी असानी से निकालेंगे तो ट्रेपजोइडल का एरिया क्या होता है हाफ इंटू हाइट जो भी हाइट है म 2.4 इन्टू क्या होता है यह विट्थ प्लस टॉप विट्थ प्लस टॉप विट्थ निकालने के लिए यह तो आपको पता है कि यहां तक आपको क्या होगा एट होगा प्रट यह distance और यह distance आपको क्या है पता नहीं है तो उसको हम कैसे calculate करेंगे ठीक है तो वो हम लोग कैसे calculate करेंगे देखते हैं ठीक है तो यहां पर यह बोला कि one horizontal two एक horizontal में कितना जा रहा है तीन vertical जा रहा है ठीक है यह आपको निकालना क्या है यह horizontal ही निकालना है इसी के according यह और आपको दिया है went horizontal ट्रीग ट्रीवटिक तो अगर मिसको उल्टा लिखे तो किया लिखेंगे तीन वर्टिकल में हमको क्या मिलता है एक होर्जेंटल मिलता है ठीक है क्या बोड़ है तीन वर्टिकल में क्या मिलता है एक होर्जेंटल मिलता है तो एक वर्टिकल में कितना मिलेगा एक बाई तीन होर्जेंटल मिलेगा ठीक है अब हमको यह वर्टिकल कितना है 2.4 है तो 2.4 वर्टिकल के लिए क्या मिलेगा 1 by 3 into 2.4 होरिजन्टल तो ये 3 से कितना जाएगा 0.8 तो कहने का मतलब है कि ये जो हाइट है 2.4 ये कुछ इस टेप साइट से हम बना है ये अगर हाइट आपका 2.4 है तो ये कितना होगा 0.8 मिटर होगा तो यहां से हम क्या होगे यह आपका 0.8 जो है यहां का डिस्टेंस जो है यह आपका क्या कैलकुलेट होगा 0.8 और यह भी क्या कैलकुलेट होगा 0.8 तो यह आपका था 8 मिटर और यह है 0.8 और यह भी 0.8 तो आपका टॉप बीट कितना हो जाएगा 0.8 1.6 और यह 8 कितना होगा 9.6 ठीक है और तो यहां से आप क्या निकाल सकते हैं ? एरिया कैल्कुलेट कर सकते हैं तो देखिए यहां से देखिए B एकोट टो गिवें था आपका एट मिटर साइट सलोब दे दिए 1 और जेनीटल 2 3 वर्टिकल D इकोल्स टो पॉंट 4 मिटर C is एकोल्स टो 50 ईजिकल स्थाना सी मतलब की जो डेप्ट है वह एन है आप वह कितना यह दिया है तो यहां से अगर आप बी कैलकुलेट करें यह बी जो है आप कल्कुलेट करेंगे तो वो कितना आ जाएगा सी बाइवन बाइट त्री जो कि तो यहां से आपका क्या निकल जाता है और टॉप जो आता है यहां से एट प्लस टू इंटू 0.8 9.6 ठीक है पैरी मीटर क्या होता है पैरी मीटर हम लोग पढ़े थे कि जो पैरी मीटर हम लोग कैल्कुलेट करते हैं वह पैरी मिटर करते हैं वेटेट पैरी मिटर तो वेटे है तो 1 is to 3 का स्लोप दोनों के लिए क्लिए क्लिए होगा सेम होगा तो यह डिस्टेंस प्लस यह प्लस यह मतलब बी प्लस यहां पर अगर लिखना चाहें तो यह लिखेंगे अगर आप लिखें यहां से तो यह आपका AD प्लस AB है प्लस बीजे ठेक है CB 37ibly रहेगा और ABC और AD क्या है दोनों सेम है यह हैं यह इंटु क्या लिख सकते हैं वी सी लिख सकते हैं बी सी आपको सॉनग टोंग गवेंने कैसे क्ल्किलीट करेंगे दिखते हैं हम लोग थो तो BC कैसे कślल्कूलेट करेंगे फिर सह म्हाम भी फिर से एंग बर आते हैं देखिए है कैसे कलकूलएट करो BC ये इसको बड़े हैं बनाते हैं ठीक है व्य ब्र का यह हो मैं वसेकी तुट यह हैपका है 2.4 village अपन हॉर नीचे है पोइंत एट और यह क्या है 90 डिग्री तरो डिग्री क्या बीसी इपलस्ट व्यक्वर कर जएगा रूट ओवर लिह सकते हैं किसको बीसी द्रूत ऑबर पॉइंट एट का स्कॉरर फॉर का स्कॉरर जो भी है समझमे यहां से यहां से देखिए हम लोग BC कैसे कैलकुलेट किये हैं यहां BC इकल्स टो बीए स्कूर प्लस स्कूर पॉइंटेट का स्कूर 2.529 तो यहां से एरिया ओफ ट्रेपज़ाइडल सेक्शन अबीजिटी क्या हो जाएगा वन बाइट टू बेस प्लस टॉप इंटू हाइट यहां ग लोग BC वीं कल्कूलेट कर चुके हैं ठीक है यहां सम्म लोग BC क्या किये चल्कूलेट कर चुके तुप ड्रम तटोंतर यहां सब परमेटर करेंगा आ ठीक है और अगर आपको discharge निकालना है तो अरिया इंटु वेलसिटी अरिया इंटु सी रूट एमइए तया आई आपको गिवेद था है करने आना होगा अगर वो आप अच्छे से कर पाते हैं तोनों मिर्कल क्या करते हैं इजली स्वाल्ट कर सकते हैं ओके थेंक यूँ